नमस्कार फरीदाबाद, मैं सौरभ भारद्वाज और हम लोग पहुँचे हैं आज Institute of Chartered Accountants of India के फरीदाबाद ब्रांच के कार्यालय में और आज यहाँ भव्य आयोजन है। अभी अभी थोड़ी देर पहले जिला उपायुक्त विक्रम सिंह जी यहाँ से होकर गए हैं और बड़ा अच्छा तहरीर, बड़ा अच्छा भाषण देकर गए हैं, बड़ा बताकर गए हैं कि स्टार्टअप को लेकर क्या क्या किया जाना चाहिए। हमारे साथ हैं ब्रांच के चेयरमैन हैं हमारे साथ, नितेश पाराशर हमारे साथ हैं, हमारे साथ हैं धीरज खंडेलवाल जी हैं, चार्टर्ड अकाउंटेंट हैं, मुंबई से हमारे बीच पहुँचे हैं और उनके साथ हम बातचीत करेंगे, स्टार्टअप्स को लेकर बातचीत करेंगे, हिंदुस्तान में स्टार्टअप्स को लेकर जो चैलेंजेस पैदा हो रहे हैं उसको लेकर बातचीत करेंगे। और विपिन शर्मा हमारे साथ हैं और भी तमाम यहाँ के जो नए और पुराने और ये पदाधिकारी हैं, चार्टर्ड अकाउंटेंट्स हैं, वो हमारे साथ यहाँ मौजूद हैं, उनसे भी बात करेंगे। धीरज जी, सबसे पहले आपसे शुरू करेंगे हम लोग। मुंबई से हमारे बीच पहुँचे हैं और जो केंद्रीय समिति है उसमें बड़ी महत्वपूर्ण जिम्मेदारी है धीरज जी के पास, जो दिल्ली में बड़ी बिल्डिंग है, वहाँ चार्टर्ड अकाउंटेंट्स का पूरा देश चलता है जहाँ से। जी धीरज जी, स्टार्टअप्स को लेकर बड़ा बड़ा चैलेंज रहता है। आमतौर पे ये शब्द बहुत सुनने को मिलता है, लेकिन जब लोग काम करने जाते हैं तो उस तरह का उन्हें कोई ना तो पूंजी मिलती है ना प्रोत्साहन मिलता है।
देखो, इसमें आपको समझना पड़ेगा स्टार्टअप का मीन्स क्या है।
जी।
आज की डेट में स्टार्टअप परिभाषा को समझना बहुत ज़रूरी है। हर चीज़ स्टार्टअप नहीं होती है। स्टार्टअप का मतलब होता है होता है with technology, with scalability and with new ideas, वो स्टार्टअप होता है। आप, मैं दुकान लगा दूँ, उसके पचास खोल दूँ, वो स्टार्टअप नहीं है, वो एम एस एम ईज़ में आता है। तो startup is part of the M S M E, but इस टाइम एम एस एम ई काफ़ी बड़ा है। स्टार्टअप को समझने वाले में ये देखना पड़ेगा कि हम क्या नया चैलेंज को हम सॉल्यूशन लेके आ रहे हैं, क्या टेक्नोलॉजी को हम यूज़ कर रहे हैं, और बेस
जैसे ये ऐप बेस्ड जो टैक्सीज आई वो स्टार्टअप।
यस ऑफ कोर्स, क्योंकि बिकॉज हम सॉल्यूशन ला रहे हैं। पहले डिजिटाइज की हम सॉल्यूशन लेकर आए, हम वर्ल्ड में भी स्केलेबिलिटी लाते हैं। आज ये केवल इंडिया में नहीं या फरीदाबाद नहीं, पूरे देश में चलता है, देश में नहीं पूरे विदेश में चलता है। तो मेरा स्केल मॉडल कितना बड़ा हो गया।
जी।
मैं एक रुपये की यहाँ धंधा दुकान लगाऊँगा, एक दुकान लगा के मैं पाँच सौ रुपये, हज़ार रुपये, दो हज़ार रुपये, पाँच हज़ार, पचास हज़ार, एक लाख करोड़ को कमाऊंगा। मैं यदि पूरे वर्ल्ड में काम करूँगा उसका कितना बड़ा फ़ायदा होगा। तो ये स्टार्टअप है। हमें मिथ है कि हम यार, हमने तो इवेंट ये लगाया कि मैं छोटी मोटी ऐप लेके आ गया कॉमन पैरेलल्स में, तो फिर बोला कि मेरे को फंडिंग नहीं मिली, वो गलत है। तो उसको अपने को चेंज करना पड़ेगा। या मैं बिजनेस को लेके आ रहा हूँ, उसके लिए पैसा नहीं मिला तो उसको चेंज लाना पड़ेगा कि हमारा व्हाट इज़ द स्टार्टअप. एक मीन्स है। देश में हमारे केंद्रीय जो समिति, हमारा जो मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स है, उसमें D D P I T है, उसके अंदर बहुत सारी स्कीम्स लाई हुई हैं स्टार्टअप को चलाने के लिए, उसको फंड करने के लिए। हमारे हर स्टेट के अंदर इनोवेशन इनोवेशन सेंटर्स बने हुए हैं और हर स्टेट government एक अपनी खुद की ग्रांट दे रही है। आज की देश में यदि आप उस इंक्यूबेट होते हो, पैसा हर स्टार्टअप को इंक्यूबेशन सेंटर्स में अच्छे आइडियाज़ के लिए आपको पैसा मिलता ही मिलता है। बीस लाख रुपए तो सेंट्रल government दे रही है, स्टेट government दे रही है, पचास लाख रुपए आराम से मिल जाता है, इसमें कोई किंतु परंतु नहीं है। फिर बहुत देश में इतने सारे स्टेट लेवल पे हर जगह कंपटीशन हो रहे हैं। आज आपको मालूम पड़े होना चाहिए कि देश के अंदर मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स के अलावा नीति आयोग, नीति आयोग के अलावा मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन, जिस एजुकेशन के अंदर जो आपका ये अपना कॉलेज आते हैं, करीबन सात हज़ार कॉलेज आते हैं, जहाँ पे आप ए सी I T बोलते हैं इसको, association of the A C I T college होते हैं, जो इंजीनियरिंग कॉलेज होते हैं, तो वो उसमें इनोवेशन चालू है, उनमें भी फंड फंडिंग सिस्टम चालू है। Ministry of science and technology, उसका भी एक अलग से इनोवेशन हब है, उसमें भी चालू है। Ministry of electronic and I T, MeitY वो जिसको बोलते हैं, उसमें भी पूरा काम चालू है। तो आप देखिए कि हर मतलब सब जगह एक स्टार्टअप का एक इकोसिस्टम का वर्किंग चालू है।
मतलब आप ये कहना चाहते हैं कि कमी नहीं कदरदां की अकबर, करे तो कोई कमाल पैदा।
यस।
किसी के पास कुछ है तो वो आए, उसके लिए फंडिंग की कोई कमी नहीं है।
अब ये देखो, आप ये समझो ना बात को, देश में आज हमारा इन ये यूनिकॉर्न्स मिले, आज सुनिकॉर्न, सुनिकॉर्न जिसको बोलते हैं, जिसमें तीन सौ चार सौ मिलियन डॉलर की फंडिंग तक वैल्यूएशन तो पहुंच चुकी है, वो भी कम नहीं है। तीन सौ चार सौ मिलियन की वैल्यूएशन पहुंचना सुनिकॉर्न बोलते हैं। उसमें कितने देश में हज़ार, मिनिमम हज़ार से ऊपर है सुनिकॉर्न। यूनिकॉर्न भले ही हमारे एक सौ तीन, एक सौ पाँच के आसपास है। तो आज देश ने पायदान पैदा किया है, जो आप 2018 में केवल 18 से 20 यूनिकॉर्न की बात करते थे और देश में आज 2024 के अंदर 24 23 खत्म होकर 24 में खड़े हो, 110 यूनिकॉर्न की बात करते हो। सर आप, आप कहाँ से बोलो फंडिंग मिली है, जो, जो कर्जदान आप जो बहुत कर उनको आगे बढ़ाने वाला मिला ही है ना। तो अब हम तो ये बोल रहे हैं कि जैसे हम लोग आज मैंने सुबह भी बताया था, म्यूचुअल फंड सही है, बीस साल पहले आया था म्यूचुअल फंड, पहले हमारे एफ आई पैसा डालते थे, फिर हमारे लोकल लोग डालने लगे, है ना, अब सब लोग पैसा डालने लगे एस I Ps करके म्यूचुअल फंड में। सेम वे स्टार्टअप में जो ज़रूरी है, क्योंकि हमारा देश बहुत बड़ा है, हम देश में थर्ड लार्जेस्ट इकोसिस्टम हमारा बना हुआ है पूरा स्टार्टअप के अंदर, तो हमको यदि ग्रो होना होना है हमारे और हर स्टार्टअप को छोटे छोटे लेवल पे सपोर्ट करना है, government तो ही है, लेकिन हमारे पर्सनल इंडिविजुअल लोगों की भागीदारी बहुत ज़रूरत है। हम लोग उसके अंदर जितने भी इन्वेस्टर्स हैं वो पैसा डालना चाहिए। आज हम लोग को ये, ये कयामत की ज़रूरत है कि भाई आप स्टॉक मार्केट में पैसा डालते हो, आपका रिटर्न आता है पंद्रह से बीस टका के आसपास आता है म्यूचुअल फंड में आता है। यदि आप स्टार्टअप में डालोगे नेक्स्ट दस साल में मैं आपको गारंटी होता हूँ कि आपका ऑन एन एवरेज, किसी में नुकसान है किसी में प्रॉफिट है, on an average minimum six times result आएगा, मिनिमम सिक्स टाइम्स गारंटी है मेरी। जितने भी इंक्यूबेशन सेंटर्स पूरे देश के अंदर चल रहे हैं उनका प्लेटफॉर्म वर्किंग कंसेप्ट ही मिनिमम सिक्स टाइम्स पे आपको रिटर्न देने का है, जब भी आज वो बढ़ रहा है।
खंडेलवाल जी, एक बड़ा और चीज जो चेंजेस आए हैं, आमतौर पर पहले जो इन्वेस्टमेंट थी, पहले लोगों को चीज़ें खरीदनी पड़ती थी, जैसे सोना खरीदना पड़ता था या शेयर्स खरीदने पड़ते। अब बहुत सारे ऐप्स आ गए हैं जिनके माध्यम से आदमी छोटी छोटी पूंजी भी, मतलब सोना खरीदना है तो वो पेटीएम के माध्यम से जाता है, उसके पास दो सौ रुपये हैं, पाँच सौ रुपये हैं, तो भी वो उतने का सोना खरीद लेता है, उसका सोने में, गोल्ड में इन्वेस्टमेंट हो जाता है। तो ऐसे कोई ऐप्स आप बता सकते हैं, ऐसी कोई जगह बता सकते हैं जहां लोग, बहुत सारे लोग एंजल इन्वेस्टर बनना चाहते हैं, उन्हें लगता है कि नए किसी वेंचर के साथ वो जुड़ें, तो ऐसे कोई प्लेटफॉर्म्स हैं जहां लोग जुड़ जाएं और छोटी-छोटी पूंजी डालकर किसी स्टार्टअप को सपोर्ट कर सकें या वहां से अपने लिए भविष्य में कोई मुनाफे की संभावनाएं पैदा कर सकें?
उसके लिए क्या होता है कि एआईएफ होते हैं, एंजल नेटवर्क्स होते हैं। आज देश के अंदर प्राइवेट बहुत सारे प्राइवेट अपने नेटवर्क हैं, अराउंड 200 के आसपास हैं। Just like mutual fund, just like हम लोग प्राइवेट इक्विटी में भी बोलते हैं, तो इसमें भी एआईएफ हैं। तो जो एंजल नेटवर्क बना के रखे हुए हैं, अभी यहाँ पे मैं आपके फरीदाबाद की यहाँ की बात करूँ तो इंडिया एंजल एक्सेलरेटर फंड है, जहाँ पे वो बात करता है कि हमारे पास हज़ार लोगों का नेटवर्क है, उसमें आइए एआईएफ में पैसा डालिए, अच्छा रिटर्न देंगे। ऐसे काफ़ी और भी रिटर्न्स मतलब प्लेटफॉर्म्स हैं जहाँ पे आप खुद चेक कर सकते हो, क्योंकि because list लंबी है, मैं एक दो ही होते तो बाद में आपको नाम ले देता, क्योंकि मैं निगाह में दस आ रहे हैं तो उसमें आप गूगल करेंगे तो उस पर सब दिख जाएगा। तो मैं चाहता हूँ कि ऐसे ही हमारे स्टेट के भी इंक्यूबेशन सेंटर हैं जहाँ पे पैसा मिलता है, एआईएफ बना के रखे हुए हैं, वो भी एक काम कर रहे हैं। तो अभी तो मैं यहाँ के हरियाणा के हिसाब से जो बात करना चाहूँगा तो इंडिया एंजल नेटवर्क है, प्लस इंडिया एक्सेलरेटर फंड है, प्लस वेंचर कैटलिस्ट इंडिया के अंदर नंबर सबसे वन पे चल रहा है। यहाँ पे लेट्स वेंचर है, आहा वेंचर है, फिर आप बात करो तो वी एक्स है। तो ये सब काफ़ी काफ़ी सारे प्लेटफॉर्म हैं। अभी हमारे जितने भी हैं मोस्टली सब चार्टेड अकाउंटेंट लेड जितने भी वेंचर फंड हैं हमारा, आप देखेंगे सूरत में भी है, उन्होंने गौरव सिंह उन्होंने भी चालू किया है, I forget the name, we we funder, we funder, that's also very nice. पूरे देश के उनके अंदर नेटवर्क है। तो आपको मैंने दस नाम तो ऐसे ही गिना दिए कि जो एंजल नेटवर्क है और किसी में भी डालिए, मैं गारंटी सौ प्रतिशत गारंटी देता हूँ उन सब की कि वो सब नंबर वन है हीरे करने के, because आज जो उनकी ग्रोथ हुई है छः साल में, मैंने उनको सबको छः साल से जानता हूँ, दो हज़ार सोलह से अठारह से देखा है वो उनको, तो उनका ग्रोथ कंटिन्यूस बढ़ी है और एंजल नेटवर्क इन्वेस्टर बढ़ा हुआ है।
जी।
फॉरेन से भी अब लोग इन्वेस्टर जो इंडिया में जो हमारे देसी लोग हैं, जो हमारे बोलते हैं एन आर आईज, इंडिया में आना चाहते हैं, इन्वेस्ट करना चाहते हैं, वो भी उसी फंडों में डाल रहे हैं। तो ये ऐसे फंड हैं जहाँ पे अच्छा खासा रिटर्न और अच्छी खासी सहूलत, अच्छे खासे एवोल्यूशन जो ट्रांसपेरेंट के साथ में काम कर रहे हैं और रिटर्न अच्छा रिटर्न देने की कोशिश की करने की बात कर रहे हैं।
फरीदाबाद ब्रांच के चेयरमैन नीतीश पाराशर हमारे साथ हैं, उनके साथ भी बातचीत करेंगे। नीतीश जी, फरीदाबाद तो औद्योगिक नगरी है और यहाँ तो आप समझें कि लोगों ने लोहे से सोना बनाया है। जी, तो यहाँ के लिए जो स्टार्टअप्स को लेकर कुछ युवा हैं वो कुछ करना चाहते हैं या यहाँ कोई एंजल इन्वेस्टर्स हैं वो कुछ करना चाहते हैं, उनके लिए कोई खास योजना फरीदाबाद में आप चला रहे हैं?
सर बेसिकली ये प्रोग्राम आज नेशनल StartupDay पे इसलिए करवाया गया to promote startup in Faridabad.
जी,
और आज ही अनाउंसमेंट भी की गई है कि हमारा इंस्टीट्यूट का टारगेट है नेक्स्ट टू इयर्स में एक लाख एंजल इन्वेस्टर्स को बनाना। इवन धीरज खंडेलवाल जी ने ही अनाउंसमेंट करी है कि फरीदाबाद में ही icai भवन में जहाँ पे हम खड़े हैं अभी, यहीं पे एक इंक्यूबेशन सेंटर भी बनाएँगे नेक्स्ट वन ईयर में। तो हम इन थ्रू these motives हम क्या करना चाह रहे हैं, वन नेक्स्ट वन मंथ में ही बन जाएगा भले, एक महीने में।
एक एक महीने में, एक महीने में जी।
तो मेरे कार्यालय में शायद सर बनवा दें। <laughs> तो मेन मोटिव हमारा क्या है सर इस प्रोग्राम का भी करने का आज, कि यही था कि स्टार्टअप के बारे में ना बड़ी बड़ी सिटीज़ में, बैंगलोर हो गई या फिर मुंबई हो गई, जहाँ जहाँ आई आईटीज़ हैं वहाँ तो सब नॉलेज है। I T सब सोचते हैं कि startup is related to I T only. Chartered accountants थोड़े निगलेक्टेड रहते हैं टुवर्ड्स this कि वो स्टार्टअप नहीं कर सकते, लेकिन देयर आर वेरियस थिंग्स. अब तो फिनटेक आ गया है, आपने देखा हो क्रेडिट करके एक ऐप आती है जैसे क्रेडिट कार्ड की पेमेंट होती है, फिनटेक ही है, पेटीएम इज अ फिनटेक. तो ये ऐसे ही क्या स्टार्टअप्स के चार्टर्ड अकाउंटेंट नहीं कर सकता? इवन सर ही आज बता रहे थे कि बहुत सारे चार्टर्ड अकाउंटेंट स्टार्टअप्स में ही आ चुके हैं। तो हम थ्रू दिस मीडियम स्टार्टअप्स को ही प्रमोट करना चाह रहे हैं फरीदाबाद रीजन में। और आज हमें सौगात भी ये मिली है कि धीरज खंडेलवाल जी ने इतनी बड़ी अनाउंसमेंट कर दी है कि नेक्स्ट वन मंथ में इंक्यूबेशन सेंटर की जो हम परमिशन लेना चाह रहे हैं, अगर वो हमें मिल गई, जो कि सर ने तो बोल ही दी है, तो होपफुली वो एक महीने में पूरी हो जाएगी। तो ये सौगात हम in collaboration of government of Haryana सबको देंगे और जिसमें सबका ही फायदा होगा। It's not only for chartered accountant, as a economy as a whole for the country, it will benefit everyone.
सभी को लाभ होगा। और विपिन शर्मा जी हमारे साथ हैं, बात करेंगे उनसे भी। विपिन जी, बड़ा कार्यक्रम था आज।
थैंक यू सौरभ जी, मैं आपके चैनल के माध्यम से बताना चाहूँगा कि आज हमने नेशनल StartupDay मनाया icai में। धीरज खंडेलवाल जी उस कमेटी के चेयरमैन हैं, जो कि स्पेशली मुंबई से आए और हमें परमिशन दी। इस तरह के प्रोग्राम मेट्रो सिटी में होते थे, पहली बार फरीदाबाद में इस तरीके का प्रोग्राम हुआ और आप देख रहे हैं कि काफ़ी अच्छा प्रोग्राम रहा, काफ़ी संख्या में लोग आए। और जो आज धीरज खंडेलवाल जी ने अनाउंसमेंट करी है, एक बहुत बड़ी अनाउंसमेंट है हमारे फरीदाबाद के वासियों के लिए भी कि जैसे हर कोई सोचता है कि मेरे माइंड में कोई नया आइडिया आया है, मैं कैसे स्टार्टअप बनाऊँ, तो इंक्यूबेशन सेंटर बनने के बाद वो हमारे icai भवन जो कि सेक्टर ट्वेंटी में स्थित है, यहाँ पे अप्रोच कर सकता है और अपने आइडिया को स्टार्टअप के गाइडेंस के लिए, उसके लिए उन सबको फ़ायदा होगा। और मैं जनता को यही कहना चाहूँगा कि ये हम सब के लिए है और हमेशा CA partner in nation building रहा है। तो हम ये जो कार्य कर रहे हैं, एक सोशल सर्विस और समाज के लिए कर रहे हैं, उसके लिए मैं धीरज खंडेलवाल जी का तहे दिल से धन्यवाद करता हूँ कि उन्होंने फरीदाबाद जैसे शहर को चुना और बहुत पुरानी औद्योगिक नगरी रही हमारी। और मैं कहूँगा हरियाणा में नंबर वन था, एक समय था औद्योगिक क्षेत्र के मामले में फरीदाबाद, जो आज काफ़ी पिछड़ रहा है, बट मुझे उम्मीद है इस तरीके के स्टार्टअप से हम बहुत आगे बढ़ सकते हैं। धन्यवाद।
तो फरीदाबाद आप एक ख़ास चीज़ समझें, ये जो लक्ष्मी के रखवाले हमारे इर्द गिर्द खड़े हैं, आप समझ लें ये लक्ष्मी के रखवाले हैं और और ये फरीदाबाद के युवाओं के लिए बेहतरीन अपॉर्चुनिटी लेकर आए हैं। फरीदाबाद के युवा अगर सोचते हैं, कुछ आउट ऑफ the box सोचते हैं, उन्हें लगता है कि उनके पास कोई ऐसा विचार है, आइडिया है, तो उस आइडिया को अपने कारोबार में और पैसा कमाने में वो इस्तेमाल कर सकते हैं और इनके माध्यम से, इस मंच के माध्यम से जोड़ेंगे फरीदाबाद आपको शहर की ऐसी और महत्वपूर्ण खबरों के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।